फिल्म की शुरुआत में धुंधले से कुछ दृश्य दिखाए जाते हैं और एक छोटी बच्ची रोते हुए बोल रही होती है कि दरवाज़ा खोल दो, मैं अब घर से बाहर नहीं जाऊंगी। और उसकी माँ बोल रही होती है कि उसकी इन हरकतों की वजह से उसे बहुत दुख होता है और उस बच्ची को लाइट के शॉक देती है। तभी अमांडा की आंख खुलती है जो ये सब सपने में देख रही होती है। इसके बाद दिखाया जाता है कि अमांडा अगली सुबह उठकर अपने घर में से कुछ लाइट के बल्ब उठाकर घर के पास में बने स्टोर रूम में रख देती है, जहां पर एक बल्ब जल रहा होता है जिसे बंद करके वो वहां से चली जाती है। इसके बाद हमें 16 साल बाद का समय दिखाया जाता है जहां अमांडा अपनी बेटी क्रिस के साथ रह रही होती है। वो लोग मधुमक्खी पालन का काम करते हैं जिससे निकले शहद को बेचकर वो अपना घर चलाते हैं, पर उनका काम कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा होता। उसी रात अमांडा अपने कमरे में सो रही होती है, तब बहुत तेज बिजली कड़क रही होती है जिसकी वजह से उसकी आंख खुल जाती है। वो देखती है कि उसके कमरे में एक कुर्सी पर एक औरत बैठी है जिसे देखकर वो काफ़ी डर जाती है और चिल्लाने लगती है। उसकी आवाज़ सुनकर उसकी बेटी क्रिस उसके पास आती है और उसके पास बैठ जाती है। क्रिस को लगता है उसकी माँ बिजली की वजह से डरी है। अगली सुबह डैनी उसके घर आता है जो उनके शहद को सप्लाई करने का काम करता है। डैनी अपना फ़ोन और अपनी घड़ी अपनी कार में ही छोड़कर बाहर आता है और अमांडा से मिलता है। असल में अमांडा को कुछ बीमारी होती है और किसी इलेक्ट्रिक चीज़ की वजह से अमांडा की तबीयत खराब हो जाती है। इसी वजह से उसके घर में कोई इलेक्ट्रिक सामान नहीं होता और ना ही उनके घर में कोई फ़ोन होता है। यहाँ डैनी अमांडा को बताता है कि एक लाइफस्टाइल इन्फ्लुएंसर ने उनके शहद के बारे में एक पोस्ट किया था और वो पोस्ट सभी जगह वायरल हो गई, जिसकी वजह से उनके शहद की मांग बढ़ गई और अब उनके पास बहुत ऑर्डर आ रहे हैं और अब उनको और ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। अमांडा ये इस बात क्रिस को बताती है और उससे कहती है कि अब हमें हनी बी की और कॉलोनी बनानी होगी ताकि हमें ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। पर क्रिस ये सुनकर खुश नहीं होती। यहाँ क्रिस अपनी माँ को कुछ बताना चाहती है पर उसकी माँ उसकी बात नहीं सुनती और उसे कुछ सामान लेने के लिए डैनी के पास जाने को बोलती है। क्रिस अपनी साइकिल से डैनी के पास जाती है, तब रास्ते में उसे एक आदमी मिलता है जो उससे किसी का पता पूछ रहा होता है, पर क्रिस उस नाम वाले किसी शख्स को नहीं जानती थी तो वो उसको मना कर देती है। वो आदमी वहाँ से चला जाता है और अमांडा के घर पहुँचता है। यहाँ अमांडा उस आदमी से जल्दी अपनी कार और फ़ोन को बंद करने के बोलती है। अमांडा उसे बोलती है कि वो लाइट के पास नहीं जा सकती, इसीलिए उसने ऐसा किया है। वो आदमी घर के अंदर आता है और वो बताता है कि वो अमांडा का अंकल है। वो अमांडा को बताता है कि उसकी माँ की मौत हो चुकी है और काफ़ी समय से वो उसे ढूंढ रहा है, पर उसने कोरिया से जाने के बाद अपना नाम बदल लिया और यहाँ रहने लगी। इस वजह से उसे ढूंढने में बहुत परेशानी हुई। अमांडा का अंकल उससे बात कर रहा होता है, तब उसकी माँ उसके अंकल के पीछे बैठकर अमांडा को देख रही होती है।
यहाँ हमें पता चलता है कि अमांडा की माँ अमांडा के साथ बहुत बुरा व्यवहार करती थी, जैसा फिल्म की शुरुआत में दिखाया गया था। असल में अमांडा अपने बचपन को अपने ही सपने में देख रही थी और अपनी माँ से परेशान होकर वो अपना देश छोड़कर अमेरिका आ गई और नाम बदलकर यहाँ रहने लगी। यहाँ अमांडा के अंकल उसे एक बैग देते हैं जिसमें उसकी माँ की अस्थियाँ होती हैं और उससे कहते हैं, तुम्हारी माँ की आत्मा ऐसे ही भड़कती रहेगी जब तक उनका ठीक से संस्कार नहीं होता। यहाँ अमांडा गुस्से में अपने अंकल को घर से जाने को बोलती है। जाते वक्त वो अमांडा से कहते हैं कि तुम्हारी माँ का गुस्सा तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद कर देगा और वो बैग वहीं छोड़कर चले जाते हैं। उधर क्रिस डैनी के पास पहुंचती है, जहां क्रिस डैनी की भतीजी रिवर से मिलती है। यहां उन दोनों की दोस्ती हो जाती है। घर पर अमांडा उस बॉक्स को खोलने वाली होती है, तभी उसे कुछ आवाज़ें आती हैं। वो आवाज़ें क्रिस के कमरे में से आ रही थीं। जब अमांडा क्रिस के कमरे में जाती है तो वहाँ कोई नहीं होता। अमांडा को क्रिस के रूम में एक यूनिवर्सिटी का एडमिशन फॉर्म मिलता है। तभी क्रिस भी घर पर आ जाती है। वो टेबल पर वही बॉक्स देखती है जो उस आदमी ने अमांडा को दिया था। क्रिस उसे देखने लगती है। जैसे ही वो उसे छूने वाली होती है तभी अमांडा उसे रोक लेती है और उस बॉक्स को उठाकर अपने रूम में ले जाती है। रात में अमांडा उस बॉक्स को खोलती है। उसमें एक मास्क रखा होता है और उसे उसमें से कुछ आवाज़ सुनाई देती है तो वो डरकर उस बॉक्स को बंद कर देती है और उसे कवर्ड में रख देती है। तभी उसे क्रिस के चीखने की आवाज़ आती है। वो घर से बाहर उस आवाज़ के पीछे जाती है तो क्रिस उसे कहीं नजर नहीं आती। उसके पीछे एक औरत खड़ी होती है जो एक अजीब सी ड्रेस पहनी हुई थी और वही मास्क लगा रखा था जो अमांडा ने उस बॉक्स में देखा था। तभी वो औरत अचानक से अमांडा के पास आती है, जिससे अमांडा काफ़ी डर जाती है, पर वो देखती है उसके पास क्रिस आई है। क्रिस उसे घर के अंदर ले जाती है। अगली सुबह अमांडा क्रिस से यूनिवर्सिटी फॉर्म के बारे में पूछती है तो क्रिस उसे बोलती है कि ये फॉर्म डैनी ने उसे दिया है। अमांडा क्रिस से पूछती है कि क्या तुम कॉलेज जाना चाहती हो, तब क्रिस उसे मना कर देती है। अगले दिन डैनी उनके घर आता है, तब अमांडा उससे उस फॉर्म के बारे में पूछती है तो डैनी उसे बोलता है कि उसने वो फॉर्म क्रिस के मांगने पर ही उसे दिया था और क्रिस को कॉलेज में जाना चाहिए ताकि वो आगे बढ़ सके। इसके बाद दिखाते हैं क्रिस उस फॉर्म को टाइपराइटर में फिल कर रही होती है। फॉर्म को फिल करते वक्त वो अपने पीछे किसी को खड़ा देखती है। उधर अमांडा को भी एक औरत उन्हीं कपड़ों में दिखाई देती है। वो औरत विंडो पर खड़ी होती है। अमांडा घर के अंदर जाती है तो उसे वो टाइपराइटर मिलता है जिसमें क्रिस फॉर्म फिल कर रही थी, पर क्रिस वहां पर नहीं होती। तभी बहुत सारी मधुमक्खियां उसकी विंडो पर इकट्ठी होने लगती हैं और उसे उस औरत की आवाज़ सुनाई देती है और अचानक से उसे पीछे से कोई पकड़ लेता है। उसके सामने वही औरत आती है तो अमांडा उसे धक्का देती है, तो वो देखती है जिसने अमांडा को धक्का दिया था वो क्रिस है। यहाँ अमांडा को भ्रम हो रहा होता है कि कोई उसे बात कर रहा है। क्रिस ने वही ड्रेस पहन रखी थी। अमांडा जल्दी से क्रिस से वो कपड़े उतरवा देती है और उन कपड़ों को स्टोर रूम में रख देती है।
रात में क्रिस अमांडा से उस बॉक्स के बारे में पूछती है तो अमांडा उस पर गुस्सा करती है और उसे कुछ नहीं बताती। तब अमांडा के सोने के बाद क्रिस स्टोर रूम में जाती है और उस बॉक्स को खोलकर देखने लगती है। वहीं क्रिस को एक तस्वीर मिलती है जिसने वही ड्रेस पहन रखी थी। तभी अचानक से स्टोर रूम का दरवाज़ा बंद हो जाता है और अमांडा ने उसे बंद कर रखा था, क्योंकि यहाँ अमांडा होश में नहीं होती, मानो उसे किसी ने वश में कर रखा हो। क्रिस के बार बार आवाज़ देने पर अमांडा होश में आती है और स्टोर रूम का दरवाज़ा खोलती है। बाहर आकर क्रिस वो तस्वीर अमांडा को दिखाती है और उसके बारे में पूछती है। पहले तो अमांडा उसे कुछ नहीं बताती, पर जब क्रिस घर छोड़कर जाने के लिए बोलती है तब अमांडा उसे बताती है कि कुछ दिन पहले उसके अंकल यहाँ आए थे और उन्होंने उसे बताया है कि उसकी माँ की मौत हो चुकी है और इस बॉक्स में उन्हीं की अस्थियाँ हैं और उसने क्रिस से झूठ बोला था कि वो यहीं की रहने वाली है, असल में वो कोरिया की रहने वाली है और उसकी माँ उसे परेशान करती थी, जिस वजह से वो उन्हें अकेला छोड़कर यहाँ आ गई थी। क्रिस उस ड्रेस के बारे में पूछती है तो अमांडा उसे बताती है कि इसे हैंडबॉक कहते हैं और ये उसकी माँ ने बनाया है। वो चाहती थी उनकी बेटी भी यही काम करे और उसमें एक मास्क भी था जिसे उनके परिवार की औरतें पीढ़ियों से पहनती आ रही थीं और उनके पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए कुछ रिचुअल्स करते थे, पर अमांडा इन बातों को नहीं मानती थी। उसमें एक छोटा म्यूजिक बॉक्स होता है जिसे देखकर अमांडा रोने लगती है। अगली सुबह डैनी अमांडा से मिलने आता है। तब अमांडा उससे कहती है कि तुम अपनी भतीजी के साथ शाम को घर पर आ जाओ, सब लोग यहीं खाना खाएंगे। डैनी उसे आने के लिए हाँ बोल देता है। शाम को वो लोग अमांडा के घर आते हैं। तब रिवर और क्रिस बात कर रहे होते हैं। तब रिवर उससे पूछती है कि तुम्हारा कोई दोस्त है, तो क्रिस उसे मना कर देती है कि उसका कोई दोस्त नहीं है। यहाँ रिवर अपना फ़ोन निकालती है तो क्रिस काफ़ी डर जाती है क्योंकि वो अपनी माँ के लिए डर रही थी। तब रिवर उसे बताती है कि उसका फ़ोन शाम से उसके पास है पर उसकी माँ को कुछ नहीं हुआ। तब क्रिस सोच में पड़ जाती है। रिवर और डैनी अपने घर चले जाते हैं। रात में क्रिस सो रही होती है तब अमांडा उसके पास आकर उसे अपना पास्ट सुनाने लग जाती है। अमांडा को लगता है कि क्रिस सो रही है पर क्रिस उसकी सब बातें सुन रही होती है। अगली सुबह क्रिस स्टोर रूम में लगे पावर स्विच को ऑन कर देती है। उसी वक्त अमांडा नहा रही होती है। तब फिर से अमांडा पर उसकी माँ की आत्मा का असर होता है। इसके बाद दिखाते हैं जो यूनिवर्सिटी फॉर्म क्रिस फिल कर रही थी वो पूरा ख़राब हो चुका है। क्रिस अपनी माँ से उसके बारे में पूछती है पर उसे इस बारे में कुछ पता नहीं होता। जब क्रिस अमांडा पर गुस्सा करती है तो अमांडा उसे बताती है कि उसकी माँ यहाँ पर है और वो तुम्हें इस घर से बाहर जाने नहीं देना चाहती, जैसे उसने मेरे साथ किया था। क्रिस अमांडा की बात पर भरोसा नहीं करती और वहां से जाने लगती है। तब अमांडा उसे डांटने लगती है। यहाँ क्रिस अमांडा को कहती है कि उन्हें लाइट से कोई बीमारी नहीं है, उन्होंने झूठ बोला है। तब अमांडा क्रिस के एक चांटा मार देती है। बदले में क्रिस भी अपनी माँ के चांटा मार देती है और वहाँ से चली जाती है। वो सीधा डैनी के पास जाती है और उस पर गुस्सा करती है क्योंकि डैनी को सब पता था पर उसने क्रिस को कुछ नहीं बताया। उधर अमांडा अपनी माँ की तस्वीर और अस्थियों को एक गड्ढे में दबा देती है। वो अपने घर में लौट रही होती है तभी उसके पैरों में एक कपड़ा लिपट जाता है और उसे खींचने लगता है और वही कपड़े जो उसकी माँ पहनती थी उसके मुंह पर लिपट जाता है और अमांडा बेहोश हो जाती है। उधर क्रिस घर की तरफ लौट रही होती है, तब रिवर उसे मिलती है और उसे एक डायरी देती है क्योंकि वो यहाँ से जाने वाली थी। रिवर वहाँ से क्रिस को बाय बोलकर चली जाती है। क्रिस जब घर पर आती है तो वो देखती है टेबल पर उसकी नानी की तस्वीर और उसकी अस्थियाँ रखी हैं। वो अपनी माँ को आवाज़ देती है तो उसकी माँ बालकनी में बैठी होती है और उसने वही कपड़े पहन रखे थे जो उसकी माँ पहनती थी। क्रिस जैसे ही उसके पास जाती है तो अमांडा उसे बोलती है कि रस्म पूरी करने का वक्त आ गया है और उसे एक कमरे में लेकर जाती है जहां उसकी माँ की तस्वीर रखी होती है और साथ में कुछ सामान रखा होता है जैसे कुछ खाने की चीज़ें और वही मास्क जो उस बॉक्स में था। यहाँ क्रिस अपनी माँ से पूछती है कि ये सब क्या है, तो अमांडा उसे बताती है कि इसे जैसा कहते हैं और इसे हम अपने पूर्वजों के सम्मान में करते हैं ताकि मरने के बाद वो अकेला महसूस ना करें। तब क्रिस उसे बोलती है कि आप तो इसे नहीं मानती थी। तब अमांडा उसे बोलती है कि तुम भी अपनी माँ की तरह ज़िद्दी हो। असल में अमांडा पूरी तरह अपनी माँ के वश में होती है और वही इस रस्म को अमांडा से करवा रही होती है। तब अमांडा की माँ अपने असली रूप में आती है जो काफ़ी भयानक होता है, जिसे देखकर क्रिस काफ़ी डर जाती है और घर से बाहर भाग जाती है। तब वो आत्मा बाहर आकर क्रिस को पकड़ लेती है। यहाँ क्रिस रोते हुए अपनी माँ को याद करती है और उसके चेहरे से वो मास्क हटा देती है। तब अमांडा होश में आ जाती है। वो लोग वहाँ से जा रहे होते हैं, तभी वो आत्मा अमांडा का पैर पकड़कर ज़मीन के अंदर खींच लेती है। यहाँ अमांडा अपनी माँ से बात करती है और अचानक से बहुत तेज रोशनी आती है। यहाँ वो देखती है कि वो अपने घर में है और कुर्सी पर उसकी माँ बैठी होती है। वो अपनी माँ से बात करती है, तब उसकी माँ उसे बताती है कि जब उसकी मौत हुई थी तब वो एक बार उसे देखना चाहती थी, पर उसकी ये इच्छा पूरी नहीं हुई, इस वजह से वो यहाँ आई है। पर अमांडा उसे अपने घर से जाने को बोलती है तो उसकी माँ की आत्मा वहाँ से गायब हो जाती है। अमांडा ज़मीन से बाहर निकल जाती है और अगली सुबह दिखाते हैं अमांडा क्रिस के साथ जैसा रस्म पूरी करती है ताकि उसकी माँ की आत्मा को शांति मिल सके। यहाँ दिखाते हैं अब क्रिस फ़ोन भी रखने लगी है और वो कॉलेज जाने की तैयारी कर रही है और डैनी के साथ कॉलेज चली जाती है और फिल्म यहाँ ख़त्म हो जाती है। तो कैसी लगी आपको वीडियो ये कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।